नमस्कार दोस्तों, आज अपने बात करेंगे बुध ग्रह का वैदिक ज्योतिष रहस्य, mercury in vedic astrology. Budh grah की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। राशि स्वामित्व से लेके लगन की कुंडली में कैसा आपका बुध आपको फल दे रहा है और बुध के बारे में बताऊंगा। बुध का मंत्र, बुध का रत्न, बुध के अशुभ फल, शुभ फल, उपाय, सारी चीजें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। budh grah ke bare main आपकी कुंडली में बुध कहाँ पर है, कैसा आपको फल देगा, किस तरह उसका उतर दिशा फल है, आपको कौन से दिन उसका आपको व्रत करना चाहिए, सारी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देखिए बुध का जो है, बुध के बारे में पहले जान लेते हैं। बुध आपके कम्युनिकेशंस का कारक है, नेटवर्किंग का कारक है, विचार शक्ति का कारक है, विचारों की अभिव्यक्ति करने का कारक है। मैं जो बोल रहा हूँ, मैं जो आपको समझा रहा हूँ, उसका कारक भी बुध है। बुध की वजह से सारे काम बनते हैं। बुध लगन, बुध का लगन मिथुन व कन्या है। वह जातक को किसी राजकुमार के भांति ही समझते हैं। अगर आपका कन्या लगन या मिथुन लगन बनता है तो आपका हाइट छोटी हो सकती है, राजकुमार के ही भांति आप लगोगे। बुधवार सप्ताह का तीसरा दिन है जिसका स्वामी बुध ग्रह है। यदि बुध जन्म कुंडली के किसी अच्छे भाव में स्थित हो जाए तो ऐसे जातक बुद्धिमान होते हैं। C A, C M A, C F A, accountancy field, उन, उनके लॉजिकल माइंड, कम्युनिकेशंस काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। ये काफ़ी बातूनी भी होते हैं। अपनी बात को कहाँ किस तरह रखना है, इनसे उचित परिणाम सामने आते हैं। ये अपना बात को ऐसी त-, अच्छे तरीके से सजा के बोलते हैं जिससे सामने वाला इम्प्रेस हो जाता है। उसके विपरीत यदि बुध छठे, आठवें, बारहवें भाव हो या दूषित भाव है, देखो लिखा हुआ है दूषित भाव, दूषित भाव, नुकसान भाव, छः आठ बारह भाव में अगर आपका बुध है तो आपको दिक्कत समस्याएं हो सकती है। या नीच राशि मीन राशि में अगर बैठ जाए तब भी आपके दिक्कत हो सकती है। जातक का चंचल स्वभाव, अहंकारी, हर काम में जल्दबाजी से करके हानि उठाना, वह कठोर स्वभाव का हो सकता है। ऐसे जातकों की निर्णय क्षमता भी क्षीण हो जाती है जिनका बुध छः आठ बारह भाव में हो। छः आठ बारह भाव में बुध हो तो उनकी बुद्धिमत्ता नष्ट हो जाती है। बुध को सूर्यास्त के बाद में सूर्योदय से ठीक पहले नग्न आंखों से देखा जाता है। सूर्य के बेहद निकट होने के कारण इसे सीधे देखना मुश्किल होता है। बुध का सीधा संबंध बुद्धि से है, अतः कोई भी कार्य जो करते हो आप बुद्धिमत्ता से जो कार्य करते हो वह बुध से है। बुध जो है वो लॉजिक है और मेरा चैनल आपको पता है ASTROLOGY LOGICS है, तो इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। देखो बुध का जो राशि स्वामित्व दिया गया है मिथुन व कन्या राशि को दिया गया है। दिशा जो है बुध की उत्तर दिशा है। बुध का जो दिन है वो बुधवार है। तत्व है पृथ्वी तत्व का है। उच्च राशि कन्या राशि है। बुध की मीन राशि नीच राशि जो है मीन राशि है। अपने सातवें अगर बुध यहाँ बैठा है जैसे, तो यहाँ से सामने सातवें घर को देखेगा। यहाँ बैठा है बुध अगर, तो यहाँ से सामने इस घर को देखेगा, यहाँ से।
अगर यहाँ बैठा है तो इस घर को देखेगा, यहाँ बैठा है तो इस घर को देखेगा, अगर यहाँ बैठा है बुध तो आपके लगन को देखेगा, तो आपको बुद्धिमान बनाएगा। अगर लगन में बैठा है तो बुध आपको जन्मजात बुद्धिमान बनाएगा। यहाँ पर बैठा है मतलब आपकी पत्नी बहुत बुद्धिमान होगी और सामने आपको देख रहा है मतलब आपकी शादी के बाद आपकी बुद्धिमत्ता काम करेगी। यहाँ बैठा है तो आप अपने कर्म भाव में बहुत बुद्धिमान होंगे। यहाँ बैठा है तो अपने बुद्धि से आप लाभ कमाओगे। यहाँ धन भाव में बैठा मतलब आप अपनी बुद्धि से धन कमाओगे। यहाँ बैठा तीसरे पराक्रम की बुद्धि होगी, आपकी बुद्धि बहुत अच्छी होगी। मतलब बुध जहाँ बैठेगा उसको बुद्धिमत्ता देगा। अब देखिए बुध का जो लिंग है वो कौन सा है? तटस्थ है। तटस्थ मतलब जिस ग्रह के साथ बैठेगा या जिस राशि में बैठेगा उसका व्यवहार अपनाएगा। अगर मान लो सूर्य के साथ तो सूर्य का व्यवहार, अगर मान लो शुक्र के साथ तो शुक्र का व्यवहार, अगर मान लो गुरु के साथ तो गुरु का व्यवहार, राहु के साथ तो राहु का व्यवहार। मतलब वो जिस ग्रह के साथ बैठेगा उस ग्रह का ही सब कुछ अपना लेगा। नक्षत्र स्वामी अश्लेषा, ज्येष्ठा व रेवती बुध के जो तीन नक्षत्र है वो अश्लेषा, ज्येष्ठा, रेवती नक्षत्र है बुध के हैं। शुभ रत्न इनका पन्ना है। महादशा समय सत्रह वर्ष की है। अगर आपका कुंडली में बुध छह आठ बारह में हो, आपकी बुद्धि काम नहीं करिए तो ओम बुम बुद्धाय नमः का जाप करें। ओम बुम बुद्धाय नमः का जाप करें। बुध ग्रह के शुभ फल, बुध ग्रह के शुभ फल जब किसी भी जातक की कुंडली में बुध ग्रह के शुभ फल के बारे में बता रहा हूँ, जब यदि कुंडली के छः आठ बारह भाव में बुध ना हो और बुध लगन में हो, चौथे भाव में हो, सप्तम भाव में हो, दसम भाव में हो, भाग्य भाव में हो, लाभ भाव में हो, पराक्रम भाव में हो, धन भाव में हो, तो बुध आपको बहुत अच्छे फल देगा। कुंडली में यह जानना जरूरी है बुध आपका मारक नहीं होना चाहिए, बुध के साथ राहु केतु की युति नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपकी बुद्धि भ्रष्ट हो सकती है। यदि आपका बुध तीन छः आठ बारह भाव में है तो बुध बुध आपका कमजोर पड़ जाता है, इसलिए आप ओम बुम बुद्धाय नमः का जाप करें। उपाय क्या है? मंत्र जाप। अगर मान लो आपका बुध केंद्र भाव में हो, आपके भाग्य भाव में हो, बुध आपके धन भाव में हो, लाभ भाव में हो, तो आप पन्ना रत्न धारण कर सकते हो। साथ में आप मंत्र उच्चारण जरूर करें, रत्न धारण करें, ठीक है। अब देखिए मैं आपको बता रहा हूं, बुध अगर आपकी कुंडली में छः आठ बारह में हो तो क्या दान करें? गाय को हरा चारा खिलाएं, खिलाएं, तभी आपका बुध अच्छे फल आपको देगा। इसलिए बुध को जितना ज़्यादा मजबूत करोगे उतना कम्युनिकेशन पावर आपका बढ़ेगा और आपको अच्छे फल मिलेंगे। बुध के शांति के लिए मैं आपको बता देता हूँ, सबसे छोटी अंगुली में धारण करना चाहिए पन्ना रत्न। सवा तीन रत्ती से ऊपर से सभी रत्न काम करते हैं, ध्यान रखना।
और यदि जातक का वजन सत्तर किलोग्राम है तो सवा आठ रत्ती का रत्न धारण करना चाहिए। हरी वस्तु, हरी सब्जी, कपड़े व पन्ना का दान करने से बुध के बुरे प्रभाव को शांत किया जा सकता है। हरी वस्तु, हरी सब्जियां आपको गाय को खिलाएं या किसी हिंजड़ा को रुपया दें या फिर हरी सब्जियां या हरा वस्त्र दें तो आपका बुध ग्रह बहुत अच्छे फल देगा। बहन बेटियों की सेवा करें, बहन बेटियों को भला बुरा ना बोलें, उनका हमेशा आदर करें, जिससे भी आपका बुध ग्रह अच्छा होता है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।